हेलो बच्चों, सभी बच्चों को नमस्कार। तो बच्चों आज मैं यहाँ पर स्टार्ट करने जा रहे हैं, क्वेश्चन स्टार्ट करेंगे। आप लोग का जो पेपर हुआ है अभी अभी त्रैमासिक परीक्षा का पेपर हुआ है, उसका मैं यहाँ पर कंप्लीट सोल्यूशन आप सभी के सामने प्यारे बच्चों रिप्रेजेंट करने जा रहा हूँ। सभी के सामने कंप्लीट हल, यानी जिसे हम कहेंगे हिंदी में संपूर्ण हल, उस पूरे के पूरे पेपर का कंप्लीट सोल्यूशन मैं आपको आज यहाँ पे करवाने जा रहा हूँ। किसका करवाने जा रहा हूँ भाई? गणित का। ओके, और गणित की किस क्लास का? कक्षा दसवीं का, कक्षा टेंथ का टोटल पेपर मैं आपके सामने वन बाई वन सारे क्वेश्चन मैं आपको करवाने जा रहा हूँ। और आप मेरे साथ इस क्वेश्चन पेपर को साथ ही साथ लगाइए भी अपनी कॉपी में। ओके, और पता लगाइए कि आपके कितने अंक आए हैं आज की परीक्षा में, मतलब जब भी आपने पेपर दिया है तो उसमें आपके कितने अंक आए हैं। तो चलिए फिर देर किस बात की, हम स्टार्ट करेंगे, करने वाले हैं हम लोग क्या स्टार्ट करने वाले हैं? Sample paper. Okay, sample paper नहीं कहेंगे इसे, इसे हम कहेंगे त्रैमासिक परीक्षा जो आपकी हुई है उसका प्रश्न पत्र। तो ये आपके सामने स्क्रीन पर पेपर दिखाई दे रहा है। एक एक क्वेश्चन हम यहाँ पे लगाएंगे इस पेपर का। ओके, इसको हम सॉल्व करेंगे। तो आइए स्टार्ट करते हैं। पहला सवाल है, तो पहला क्वेश्चन क्या है? सही विकल्प चुनना है। हर सही सवाल पर एक, हर सही जवाब पर एक आंसर मिलेगा आपको, वन मार्क्स। और ऐसे छह क्वेश्चन है। क्या रहा question? N square minus one आठ से विभाज्य होगा यदि एन है। Okay, n square minus one आठ से विभाज्य होगा यदि एन है। कह रहा है एक पूर्णांक है, एक प्राकृत संख्या है, एक विषम पूर्णांक है और एक कह रहा है समपूर्णांक है। चलिए तो ऑप्शन से इस क्वेश्चन को हम कर लेते हैं। अगर n को मैं किसकी विभाजित होने की बात की जा रही है यहाँ पे, एन स्क्वायर माइनस वन की। चलिए तो इसको हल कराता हूं मैं। देखिए क्या कहा जा रहा है, एन स्क्वायर माइनस वन को किससे विभाजित करने की बात की जा रही है? आठ से। Okay, n square minus one को जो है आठ से विभाजित करने की बात कही जा रही है। ओके, कि ये आठ से विभाजित हो, मतलब इसमें आठ पूरा का पूरा इसको भाग दे दे। अब कह रहा है आपके सामने जो ऑप्शंस दिए हैं, पहला ऑप्शन दिया है कि n एक पूर्णांक हो, n बराबर क्या है? पूर्णांक। तो पूर्णांक में मैं क्या करता हूं, n का मान जीरो लेके देख लेता हूं, n बराबर जीरो ले लेता हूं। तो n बराबर जीरो पुट करेंगे आप, किसमें पुट करेंगे? एन स्क्वायर माइनस वन बटे आठ में। तो कितना आएगा? जीरो का स्क्वायर शून्य, शून्य माइनस एक बटे आठ, तो कितना आ गया? माइनस एक बटे आठ आ गया। और आठ ऋण एक को विभाजित नहीं करेगा माइनस एक को, इसका मतलब पहला ऑप्शन तो गलत हो गया, मतलब फर्स्ट आंसर पूर्णांक नहीं है। ओके, आप कोई भी पूर्णांक लेके चेक कर ले, मैंने ज़ीरो से चेक किया है तो ज़ीरो को ज़ीरो चेक करने पर ज़ीरो, एन की जगह ज़ीरो डालने पर इसने विभाजित नहीं किया। अब कह रहा है एक प्राकृत संख्या, तो प्राकृत संख्या पहली क्या होती है, वन होती है, दूसरी टू होती है, है ना। तो n square minus one upon eight को हमको प्राकृत संख्या में चेक करना है। तो मैं एन स्क्वायर माइनस वन में सबसे पहले एन की जगह वन पुट करता हूँ, एन इक्वल टू वन के लिए चेक करता हूँ, तो वन का square one minus one upon eight, तो ये हो गया zero by eight equal to zero. तो ये तो विभाजित कर रहा है, एन बराबर दो रख दो, तो दो का वर्ग हो जाएगा चार माइनस एक बटे आठ, अर्थात तीन बटे आठ, थ्री बाई एट, जो कि डिवाइड नहीं कर रहा है, तो ये भी गलत हो गया, प्राकृत संख्या नहीं होगा सही ऑप्शन, क्योंकि देखिए एन इक्वल टू टू पर इसको ये तीन को आठ भाग नहीं देगा। अगला है एक विषम पूर्णांक, तो विषम पूर्णांक में क्या आता है, एक आता है, तीन आता है, ओके, और पाँच आता है। तो मैं यहाँ पर पुट कर रहा हूँ, तो एक पर तो मैं चेक कर चुका हूँ कि एक पर तो विभाजित कर रहा है, अब मैं तीन पर चेक करता हूँ, तो देखिए n square minus one by eight, तीन पर चेक करता हूँ तो क्या हो जाएगा मेरे पास, तीन square minus one by eight, तो तीन का square nine minus one by eight बिल्कुल होता है आठ बटे आठ, बिल्कुल हाँ विभाजित कर रहा है। पाँच पर और चेक कर लेता हूँ, तो पाँच का square minus one by eight, तो पाँच का स्क्वायर कितना हो जाएगा, पच्चीस माइनस एक बटे आठ, चौबीस बटे आठ, तो ये भी विभाजित कर रहा है तीन बार, तो जी हाँ ये विभाजित कर रहा है। तो अभी तक सही आंसर इसका आ रहा है सम, एक विषम पूर्णांक। सम पूर्णांक पर तो पहले ही मैंने n बराबर दो रख करके देख लिया है, तो सम पूर्णांक पे भी नहीं करेगा, तो इसका सही आंसर क्या होगा, सी। तो पहले क्वेश्चन का जो सही जवाब बन रहा है वो हमारा क्या बन रहा है, सी बन रहा है। चलिए दूसरा सवाल हमारे पास आ गया है, देखिए दूसरा सवाल हम यहाँ पे करेंगे, छियानवे और 404 का हमसे क्या पूछा जा रहा है, एचसीएफ पूछा जा रहा है। चलिए तो छियानवे और 404 का एचसीएफ निकाला जा रहा है, तो यहाँ पे हम एक नंबर ले लेते हैं छियानवे और एक नंबर ले लेते हैं हम 404। और देखिए दो से जाएगा सबसे पहले, तो दो से अड़तालीस बार, यहाँ भी दो से जाएगा तो दो सौ दो बार जाएगा, फिर यहाँ दो से जाएगा कितने बार, चौबीस बार, फिर यहाँ दो से जाएगा एक सौ एक। ओके, अब देखिए एक सौ एक जो है वो कैसी संख्या है, अभाज्य संख्या है। ओके, तो अब ये गुणन होने वाला नहीं है, तो सीधे सीधे किससे जाएगा, 101 से ही जाएगा और एक बार जाएगा, ठीक है। तो यहाँ तो ये रुक गया, और दो से जाएगा ये बारह बार, दो से फिर कितने बार जाएगा ये छः बार, दो से जाएगा जी तीन बार, और फिर थ्री से जाएगा वन टाइम्स। सो 96 को आप लिख सकते हो two into two into two और two into two into three, तीन बार दो, फिर दो बार दो और फिर एक बार तीन। और यहाँ पे फोर हंड्रेड फोर को लिख सकते हो आप कितना, two into two into one hundred one. तो यदि आप एच सी एफ बनाएंगे तो कॉमन जोड़े आने चाहिए आपके पास, कॉमन पेयर बोलते हैं इनको। तो एच सी एफ जो आएगा आपका कितना आ जाएगा, कितना जाएगा आपका? टू एक बार और दो दूसरी बार, तो आंसर इसका आएगा फोर, मतलब इसका करेक्ट ऑप्शन है बी। ओके, तो सेकंड का करेक्ट ऑप्शन आपका है B is the correct answer. चलिए अगला क्वेश्चन बहुत ही सिंपल है। यदि द्विघात बहुपद A x square plus B x plus C के शून्य कह लो, रूट्स कह लो, अल्फा बीटा है तो अल्फा इंटू बीटा का मान कितना होगा? सी अपॉन ए। सीधा सूत्र पूछ लिया गया है। एक्स स्क्वायर माइनस तीन के शून्य क्या होंगे? तो यहाँ पे बहुपद आपको दिया है एक्स स्क्वायर माइनस तीन, तो क्या करते हैं, एक्स स्क्वायर माइनस तीन को शून्य के बराबर दिखाते हैं, तो एक्स स्क्वायर बराबर तीन, तो x equal to under root three, और रूट हमेशा दो चिन्ह में आते हैं, प्लस और माइनस, तो करेक्ट आंसर होगा A plus minus root three. आपने बहुपद को जीरो निकालने के लिए क्या करते हैं, शून्य से इक्वल करते हैं, और शून्य से इक्वल करने पर ये प्लस माइनस थ्री आ रहा है। चलिए समीकरण युग्म y बराबर जीरो और y बराबर माइनस सात के कितने हल होंगे? देखिए ये क्वेश्चन ग्राफ से हल होगा। किससे हल होगा बेटा? ग्राफ से, ठीक है। तो ये क्वेश्चन आपका ग्राफ से ही हल होना है। कह रहा y बराबर जीरो और y बराबर माइनस सात, तो आपको सरल रेखा बनानी आनी चाहिए। तो y बराबर जीरो क्या होती है बेटा? X अक्ष का समीकरण है y बराबर जीरो, तो ये जो होता है x अक्ष, इसी को हम क्या कहते हैं, इसी को हम कहते हैं y बराबर जीरो। और y बराबर माइनस सात कहाँ जाएगा? Y बराबर माइनस सात नीचे जाएंगी ये line, minus one minus two minus three, ऐसे करके यहाँ पे कहीं पर माइनस सात चलेगा, तो ये लाइन खींच दीजिए आप। X अक्ष के समानांतर लाइन क्या हो जाएगी, y बराबर माइनस सात। अब ध्यान से देखिए दोनों लाइनें, तो एक लाइन आपकी ये ऊपर वाली है जिसको आपने x अक्ष कहा है, और एक लाइन आपकी नीचे वाली है, दोनों समांतर हैं, तो आंसर होगा इसके कोई हल नहीं, क्योंकि समांतर रेखाएं में कोई हल नहीं होता है। तो इसका आंसर डी हो जाएगा। Y बराबर जीरो और y बराबर माइनस सात के कितने हल होंगे? कोई हल नहीं होगा। अगला, तो यहाँ पर देखिए अब अगला है क्वेश्चन, दस सात चार का तीसवां पद क्या होगा? तो ये तो बहुत ही सरल सवाल है, इसको आप बड़े आराम से कर सकते हैं। दस सात चार का तीसवां पद, आइए इसको मैं हल कर देता हूँ। ये हमारे पास सवाल है, तो इसका फॉर्मूला होता है सीधे ए एन इक्वल टू होता है A plus N minus one into D. A N यहाँ पे हमको तीसवां पद चाहिए, तो ए तीस बराबर ए की जगह है दस, प्रथम पद दस है, प्लस तीसवां पद यानी तीस माइनस वन इंटू डी का मान कितना है अपने पास में, डी का मान देखिए अगला माइनस पिछला, अगला पद माइनस पिछला पद, A two minus A one, तो यहाँ पे सात माइनस दस अर्थात माइनस थ्री है, तो डी का मान हो गया माइनस थ्री। तो दस प्लस तीस में से एक गए कितना हो गया उनतीस, और गुणे माइनस तीन करना है, ठीक है ना, सावधानी से करिए।
तो ए दस है, और ये धन और ऋण गुण ऋण हो जाएगा, माइनस हो जाएगा, थ्री नाइन जा तीन नाम सत्ताईस, थ्री नाइन जा ट्वेंटी सेवन, यहाँ पे सेवन आ गया, और थ्री टू जा six plus two eight, ten minus eighty seven, answer आ गया माइनस सेवेंटी सेवन। तो ऑप्शन में होना तो चाहिए, बिल्कुल सही है, ऑप्शन है माइनस सेवेंटी सेवन। ओके, तो करेक्ट आंसर इसका कितना है, माइनस सेवेंटी सेवन। चलिए तो बच्चों हमने पहले छह सवाल पूरे कर लिए हैं। अब आइए दूसरे पार्ट की ओर चलते हैं, खंड दूसरा कह सकते हैं इसे हम। प्रश्न क्रमांक दो, इसमें भी हमारे पास छह खाली स्थान दिए गए हैं। कह रहा है अंडर रूट पी, जहां पी एक अभाज्य संख्या है, क्या कहलाती है? तो अंडर रूट है और पी के अंदर कोई अभाज्य है, तो मान लो हमने कोई अभाज्य संख्या ले ली पाँच है, तो भैया ये क्या बनता है, रूट पाँच, और अभाज्य संख्या है तो ये क्या कहलाएगी, ये कहलाएगी अपरिमेय संख्या। ओके, तो किसी अभाज्य संख्या का वर्गमूल जो होता है वो क्या होता है, अपरिमेय। तो यहाँ पे आएगा बच्चों अपरिमेय संख्या। ओके, अगला H C F A B गुणे L C M A B कितना होता है, तो मैंने ये थ्योरम पढ़ाई थी आपको। ये प्रमेय क्या होती है, संख्याओं का गुणनफल। तो संख्या यहाँ पे क्या है, ए गुणे बी, तो यहाँ पे संख्याओं का गुणनफल हो जाएगा ए गुणे बी। क्लियर। चलिए, रैखिक बहुपद के अधिकतम कितने शून्यक हो सकते हैं? भाई मैंने आपको पढ़ाया था रैखिक बहुपद जिसमें x की घात एक होती है और जितनी अधिकतम घात होती है उतने ही इसके बहुपद होते हैं। तो रैखिक बहुपद क्या होता है, पी एक्स बराबर होता है ए एक्स प्लस बी के रूप का बहुपद। पी एक्स बराबर ए एक्स प्लस बी के रूप का बहुपद होता है। यहाँ पे एक्स की अधिकतम घात एक है तो यहाँ पर इसके अधिकतम एक शून्यक हो सकते हैं। ठीक है, इसके अधिकतम एक शून्यक हो सकते हैं। X प्लस वाई बराबर एट में x बराबर तीन, तो y का मान ज्ञात कीजिए। बहुत ही सरल सवाल। Y बराबर हो जाएगा एट माइनस एक्स हो जाएगा और x का मान यहाँ पे तीन डाल दीजिए तो आठ माइनस तीन बराबर पाँच, तो इसका उत्तर पाँच आएगा। विविध कर का सीधे सीधे फॉर्मूला पूछ लिया गया है। वर्ग समीकरण में d विविध कर क्या होता है, पढ़ाया मैंने आपको, b square minus four A C, सबने पढ़ रखा है। विविध कर या विवेचक होता है b square minus four A C. अगला, एक समांतर श्रेणी का प्रथम पद ए है और सर्वांतर डी है, तो उसका एनवा पद क्या होगा? वाजी वाह, ए एन बराबर होता है a plus n minus one into d. तो आपको यहाँ पे ये लिखना था, एनवा पद होगा a plus n minus one into d. चलिए अगला सवाल, प्रत्येक प्राकृत संख्या सत्य असत्य आ गया। पहले तो मुझे ये बताना चाहिए हम क्या करने जा रहे हैं। अगला सवाल जो है सत्य असत्य का है। प्रश्न क्रमांक तीन पर हम पहुंच चुके हैं। फिर से हमारे छह वैकल्पिक सवाल हैं। तो क्या है भाई पहला सवाल? पहला सवाल कह रहा है प्रत्येक प्राकृत संख्या एक पूर्ण संख्या होती है।
तो प्रत्येक प्राकृत संख्या एक पूर्ण संख्या होती है, बिल्कुल सही बात है। जितनी भी प्राकृत संख्याएँ होती हैं वो पूर्ण संख्याएँ होती हैं, क्योंकि प्राकृत संख्या किससे शुरू होती है? वन टू थ्री फोर, ये प्राकृत संख्या चलती हैं और पूर्ण संख्या ज़ीरो से शुरू होती हैं। तो प्राकृत का जो बंडल है वो ऑलरेडी पूर्ण संख्या के अंदर ही आ चुका है। ओके, तो जो प्राकृत होंगी वो क्या होंगी? पूर्ण होंगी। तो ये क्या हुआ पहला वाला? पहला वाला हो गया हमारा सत्य। ओके, तो मैं इधर पे मैंने सही का निशान बना दिया है। रूट एक्स प्लस टू एक बहुपद है। मैंने बताया था आपको कि बहुपद के लिए क्या होता है भाई, एक्स की पावर पूर्ण संख्या होनी चाहिए और यहाँ पे वन बाई टू आएगा प्लस टू, क्योंकि x को क्या लिखोगे, रूट एक्स को क्या लिखोगे, x की power one by two, x की घात एक बटे दो। तो एक बटे दो क्या पूर्ण संख्या है? नहीं है, तो इसलिए ये बहुपद नहीं है। तो दूसरा वाला बिल्कुल गलत है, रूट एक्स प्लस टू, क्योंकि x की घात जो है क्या होनी चाहिए, पूर्ण संख्या होनी चाहिए। चलिए, दो त्रिभुज समकोणिक हैं तो त्रिभुज समरूप होंगे। चलिए क्या कहा जा रहा है, दो त्रिभुज समकोणिक हैं। ये देखिए हमारे पास दो त्रिभुज हैं और ये दोनों त्रिभुज हमारे समकोणिक हैं, मतलब एक कोण इसका 90 डिग्री है। और हमने पढ़ी है समरूपता क्या होती है, समरूपता होती है ए ए ए होती है और उसी को हम ए ए भी बोल सकते हैं, यानी कि कोण कोण समरूपता, मतलब दो कोण कम से कम बराबर होने चाहिए। तो यहाँ तो एक ही कोण बराबर है, अगर दो कोण बराबर होते हैं तो ही त्रिभुज समरूप कहा जा सकता है। तो यहाँ पे दो त्रिभुज समकोणिक हैं, मतलब एक कोण के बारे में बात की जा रही है कि इनका एक कोण समकोण है, तो क्या त्रिभुज समकोणिक समरूप होंगे? नहीं, कोई जरूरी नहीं है, बिल्कुल नहीं, कोई जरूरी नहीं है कि वो समकोणिक हो। दो समरूप त्रिभुजों की संगत भुजाएँ समानुपाती होती हैं, बिल्कुल सत्य है ये वचन। जो समरूप त्रिभुज होते हैं उनकी संगत भुजाएँ क्या होती हैं, समानुपाती होती हैं, मतलब उन त्रिभुजों में अनुपात बराबर होता है दो त्रिभुजों का, ठीक है, दो त्रिभुजों की भुजाओं का अनुपात समान होता है। इसको मैं थोड़ा सा बता देता हूं आप लोग को, देख लीजिए। जैसे मान लीजिए जिस हम बात किसकी कर रहे हैं, हम बात कर रहे हैं समरूप त्रिभुज की। तो समरूप त्रिभुज को समझना बहुत आसान है। ये देखिए मेरे पास ये पहला त्रिभुज है और ये मेरे पास एक दूसरा त्रिभुज है, और मैं इस बात की गारंटी लेके आपसे कह रहा हूं कि यहाँ पे पहला त्रिभुज है ए बी सी और त्रिभुज है दूसरा पी क्यू आर, और मैंने कहा है ये दोनों समरूप हैं, है ना, समरूप त्रिभुज हैं। तो समरूप त्रिभुज का मतलब क्या होता है, जिनकी आकृति समान हो परंतु आकार भिन्न भिन्न हो, है ना, जिनकी आकृति बिल्कुल समान हो, आकार भिन्न भिन्न हो। तो क्या नियम लगता है समरूपता के लिए? अगर मैं कहूं कि त्रिभुज ए बी सी समरूप है त्रिभुज पी क्यू आर के, तो क्या नियम लगेगा? नियम ये लगेगा कि इसकी संगत भुजाओं का अनुपात समान होगा, अर्थात संगत भुजाएँ समानुपाती होंगी। तो इसकी एक भुजा क्या बन रही है? ए पी और इधर क्या बन रही है? पी क्यू तो मैं लिख सकता हूँ ए बी बटे पी क्यू इक्वल टू यहाँ क्या है? बी सी और यहाँ क्या है? Q R equal to B C upon Q R equal to ये भुजा क्या बनेगी? ए सी और ये क्या बनेगी? पी आर बराबर ए सी बटे पी आर। तो ये कहलाएगा, इसको हम कहते हैं भुजाओं का समानुपाती होना, ओके? तो यहाँ पर भुजा क्या है? समान अनुपात में है, जिसी को हम भुजाओं को समानुपाती कह सकते हैं। ठीक है, चलिए, ये भी हो गया हमारा सवाल। अगले सवाल की ओर आते हैं। बिंदु तीन कॉमा ज़ीरो और ज़ीरो कॉमा चार के बीच की दूरी पाँच इकाई होती है। तीन कॉमा ज़ीरो और ज़ीरो कॉमा चार के बीच की दूरी, तो इसको आप डायरेक्टली सूत्र से निकाल सकते हैं। पांचवा सवाल, सूत्र क्या होता है? X के निर्देशांकों का अंतर और माइनस सॉरी प्लस y के निर्देशांकों के अंतर का वर्ग। मैं फॉर्मूला लिख देता हूँ, x two minus x one का वर्ग plus y two minus y one का वर्ग। ओके, तो इसके पहले हमने चौथा नंबर किया, वो सत्य था, हालाँकि सत्य मैंने ये लगा दिया है। अब चलिए इसको करता हूँ, यहाँ पे अभी मैंने तो सॉल्व ही नहीं किया, चलिए सॉल्व करता हूँ तो देखिए क्या हो जाएगा। Under root x two minus x one zero minus three का square plus y two four है, फोर माइनस ज़ीरो का स्क्वायर, तो जीरो माइनस थ्री का स्क्वायर प्लस थ्री ही हो जाएगा, क्योंकि नेगेटिव का स्क्वायर भी प्लस होता है, तो थ्री का स्क्वायर नाइन और फोर का स्क्वायर सिक्सटीन, अंडर रूट पच्चीस जो आएगा पाँच इकाई, तो दूरी पाँच इकाई है, मतलब ये भी हो गया बिल्कुल सत्य। ठीक है, अगला, किसी बिंदु की वाई अक्ष से दूरी उस बिंदु का वाई निर्देशांक होती है, तो ये बात तो बिल्कुल असत्य है। किसी बिंदु की वाई अक्ष से दूरी जो होती है वो वाई नहीं होती, उसका एक्स निर्देशांक होती है। देख लीजिए आप लोग, यदि मान लीजिए कोई बिंदु है पी एक्स कॉमा वाई, अब कह रहा है इसकी वाई अक्ष से दूरी, तो भाई वाई अक्ष से दूरी के लिए वाई अक्ष पर आप लंब खींच दीजिए, यही तो होगी वाई अक्ष से दूरी। मान लो ये पी एम है, तो पी एम क्या है, वाई अक्ष से दूरी है, वाई अक्ष से दूरी है। और पी एम का मान कितना होगा जरा देखिए, यदि आप यहाँ पे एक इस तरीके से एक लंब खींचते हैं तो ये जो होता है ये क्या होती है, कोटि, कोटि वाई होती है, और ये क्या होता है, भुज, भुज एक्स होता है। तो अगर ये एक्स है तो इसके सामने वाला भी क्या होगा, एक्स, मतलब पी एम बराबर कितना होगा, एक्स। तो वाई अक्ष से दूरी कितनी होती है, एक्स ही होती है वाई अक्ष से दूरी, ठीक है ना। तो ये क्या हो गया, असत्य हो गया, ये भी क्या हो गया, असत्य हो गया। ओके, इसके ऊपर का क्या था, सत्य था। मैंने लेफ्ट साइड भी राइट रॉन्ग कर दिया है, तो राइट रॉन्ग जहाँ पे राइट है उसे सत्य समझें, तो पहला वाला सत्य है, दूसरा असत्य है, तीसरा भी क्या है, असत्य है, चौथा क्या है? सत्य है, और पांचवा सत्य, छठवां भी असत्य है। चलिए अब इसके बाद आ जाती है सही जोड़ी मिलाइए। पहला सवाल है मूल बिंदु की x कॉमा वाई से दूरी, तो इसका आंसर होगा सी। बहुत ही सिंपल सरल सवाल है ये। मूल बिंदु की x कॉमा वाई से दूरी तो आप निकाल सकते हैं। देखिए मूल बिंदु आप जानते हैं कि मूल बिंदु क्या होता है, जीरो कॉमा जीरो, और x कॉमा वाई ये कोई बिंदु बैठा हुआ है x कॉमा वाई, तो फॉर्मूला बनता है डायरेक्टली, क्या बनता है, x निर्देशांकों का अंतर, तो इसके x निर्देशांक कौन कौन है, x है और जीरो है का वर्ग, और फिर प्लस y निर्देशांकों का अंतर, तो y जीरो है इसका वर्ग, तो उत्तर क्या बनेगा, under root x square plus y square. So simple question, answer आ गया x square plus y square का अंडर रूट। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन करते हैं। पहला क्वेश्चन हो चुका हमारा, फर्स्ट का सी आ चुका है। सेकेंड क्वेश्चन है हमारे पास में कि आधारभूत अनुपातिकता प्रमेय क्या होती है, तो इसके ही हम क्या बोलते हैं, इसे हम थेल्स प्रमेय कहते हैं। तो सेकेंड का आंसर हो जाएगा ई। तो पहले का आंसर क्या हुआ है, सी हो गया है। सेकेंड का आंसर क्या हो गया है, ई हो गया है। थर्ड कह रहा है कि अगर ए टू बराबर थर्टीन है और ए फोर बराबर थ्री है तो क्या कह रहा है, मेरे ख्याल से डी निकालना है, है ना। यहाँ पे डी भी हो सकता है और डी के दो ऑप्शन है, एक ये भी है और एक ये भी है। ठीक है, तो देखिए कुछ करने की भी ज़रूरत नहीं है, क्योंकि यहाँ पर देखिए ए ए थर्टीन है, ए टू और ए फोर थ्री है, मतलब सीरीज जो है छोटी हो रही है। आपका दूसरा पद तेरह है, तीसरा पद जो भी होगा, चौथा पद आपका तीन है, चौथा पद कितना है, तीन है। तो सीरीज छोटी हो रही, जब भी सीरीज छोटी हो रही तो जो डी होता है सर्वांतर ऋणात्मक होता है, तो करेक्ट आंसर इसका ए होना चाहिए, क्योंकि सर्वांतर ऋणात्मक इसमें ऋणात्मक दिया है। तो थर्ड क्वेश्चन का आंसर क्या बनेगा, ए बनेगा। और आप इसको निकालना चाहते तो हल कर सकते हैं आपको यहाँ पे बड़े आराम से। ए टू ट्वेल्व दिया है और ए थ्री कितना दिया है आपके पास में, ए टू ट्वेल्व दिया है और ए फोर थ्री दिया है। चलिए तो हल भी कर देता हूँ मैं आपके लिए। आपको दूसरा पद ए टू कितना दिया है, ट्वेल्व दिया है, थर्टीन सॉरी तेरह दिया हुआ ना, ए टू आपको तेरह दिया हुआ है, हाँ। और ए फोर आपको दिया गया है कितना, ए फोर आपको दिया गया है थ्री, तीन दिया गया है। तो ए टू जानते हैं आप लोग क्या होता है, ए टू होता है A plus D equal to thirteen, और ए फोर क्या होता है, ए फोर होता है A plus three D equal to three. चलिए माइनस कर लीजिए, ये माइनस, ये माइनस, ये भी माइनस, तो ए से ए कैंसिल हो गया, minus two D equal to तेरह में से तीन गए दस, तो डी बराबर माइनस पाँच। वैसे तो मैंने ऑप्शन देख के ही पता लगा लिया था, बट आपकी तसल्ली के लिए डी का मान कितना आ चुका है, माइनस पाँच। पहला हो गया, दूसरा हो गया, तीसरा हो गया। अब लीजिए डी बच गया, अगले में भी देखिए ए जीरो दिया है और ए टेन सिक्स दिया है, इसका मतलब डी कितना हो जाएगा, टू बाई थ्री। आप इसको भी हल कर सकते हैं वैसे ही।
ए प्रथम पद ज़ीरो है, दसवां पद छः है, तो फोर्थ नंबर का क्या आ जाएगा हमारा? F option, two by three. अगर विविध कर ऋणात्मक होते हैं तो इसका मतलब मूल क्या होते हैं? काल्पनिक होते हैं, और काल्पनिक को ही हम अधिकल्पित बोलते हैं। तो पांचवें का आंसर है काल्पनिक मूल या अधिकल्पित मूल, तो पांचवें का बी हो जाएगा, फिफ्थ का बी। विविध कर शून्य अगर होता है यानी कि डी का मान ज़ीरो होता है, तो आपको मैंने बताया था क्या होता है, अल्फा बराबर बीटा यानी कि मूल बराबर होते हैं और समान होते हैं, वास्तविक होते हैं, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? डी हो जाएगा। तो सिक्स्थ का आंसर है डी। ओके, तो सारे हमने कर लिए हैं, छः थे, पहले का सी, दूसरे का ई, थर्ड का ए, चौथे का एफ है, पांचवे का बी है और छठे का डी है। करेक्ट हो गया। अब इसका क्या है, एक शब्द में उत्तर देना है। प्रश्न क्रमांक पाँच, रैखिक बहुपद की घात कितनी होती है भाई? रैखिक यानी कि एक घातीय बहुपद को रैखिक बहुपद बोलते हैं, तो इसका उत्तर है एक। रैखिक बहुपद की घात कितनी होती है? एक। चार और पाँच का एच सी एफ क्या होगा? तो चार और पाँच कैसी ही संख्या है, देखिए को प्राइम है यानी सह अभाज्य है। चार और पाँच में कुछ भी कॉमन नहीं है। यदि चार का आप एच सी एफ लेंगे तो कितना आएगा, आ, दो, सॉरी गुणनखंड करेंगे तो कितना आएगा, दो गुणे दो गुणे एक, और पाँच का कितना आएगा, पाँच गुणे एक ही आएगा। तो दोनों का जो एच सी एफ है कितना बन रहा है, एक बनेगा, क्योंकि ये दोनों सह अभाज्य हैं। तो इसका करेक्ट उत्तर क्या है, एक। वह समीकरण क्या निकाय कहलाता है जिसका, वह समीकरण निकाय क्या कहलाता है जिसका कोई हल ना हो? तो ऐसे समीकरण निकाय को हम कहते हैं असंगत। ओके, जिसका कोई हल ना हो ऐसे समीकरण निकाय को हम क्या कहते हैं, असंगत कहते हैं। अगर ए वन बटे ए टू बराबर नहीं है बी वन बटे बी टू के, तो समीकरण निकाय का हल क्या होगा भाई? समीकरण निकाय का अद्वितीय हल होगा। याद होगा आपको कैसा हल होगा, अद्वितीय, क्योंकि एक ही हल होता था तो अद्वितीय कह लीजिए या एक हल कह लीजिए, केवल एक कह लीजिए, उसमें भी आपके अंक मिल जाएँगे। वह समीकरण जिसमें अज्ञात राशि की चर की अधिकतम घात दो हो क्या कहलाता है? तो ऐसा समीकरण जिसमें अज्ञात राशि यानी कि x की अधिकतम घात दो हो, बाकी कुछ रहे ना रहे हमें x की घात से मतलब है। अगर x की घात दो हो तो ऐसे समीकरण को क्या कहते हैं, वर्ग समीकरण। ठीक है, ऐसे समीकरण को हम क्या कहते हैं, वर्ग समीकरण। कौन से चतुर्भुज सदैव समरूप होते हैं? तो चाहे आप कैसे भी वर्ग ले लें, ओके, वर्ग आप कैसा भी ले लें, वर्ग हमेशा क्या होगा, समरूप होगा, क्योंकि ये देखिए ये एक वर्ग है, इसके ऊपर भी एक वर्ग बन जाएगा, ठीक है ना? इसके ऊपर भी एक वर्ग वर्ग बन जाएगा ऐसे। तो ये वर्ग एक दूसरे से क्या है? समरूप हैं, ठीक है ना? तो ये चतुर्भुज जो होते हैं समरूप होते हैं। हाँ, कोई कहे कि मैं ये कह रहा था कि आप में से किसी को डाउट होगा कि सर आयत भी तो समरूप हो सकते हैं, देखिए नहीं हो सकते हैं। ये एक आयत इस तरीके का है और ये भी एक आयत है। अब देखिए ये दोनों समरूप नहीं है। ओके, तो कौन से चतुर्भुज सदैव समरूप होते हैं? आंसर है वर्ग। तो वर्ग जो होंगे वो हमेशा समरूप होंगे, है ना, क्योंकि इनकी संगत भुजाओं का अनुपात हमेशा सदैव समान रहेगा, यानी समानुपाती होंगी इनकी भुजाएँ, ठीक है ना। आप कैसे भी दो वर्ग ले लीजिए क्योंकि इनकी भुजाएँ सबकी समान होती हैं, इसलिए समानुपाती होंगी इनकी भुजाएँ। चलिए ये हो गया, ये तो रिपीट हो गया दोबारा, एक बार हम कर चुके हैं इसको, ठीक है। चलिए अब देखिए, अब हमारे आ चुके हैं बड़े अंकों के सवाल। प्रश्न क्रमांक छः से आ चुका है। यदि हमें दिया गया है एच सी एफ नौ दिया गया है तो एल सी एम हमें ज्ञात करना है, ठीक है ना। तो मैं दोनों सवाल करूंगा क्योंकि ये बच्चों के चाहने के ऊपर है कि उन्होंने कैसा सवाल कौन सा किया है। दोनों सवाल मैं आपके सामने करूंगा। चलिए, तो एक सवाल पहले बारी से सवाल की शुरुआत करते हैं। कह रहा है एच सी एफ तीन सौ छः छः सौ सत्तावन का नौ दिया है, एल सी एम ज्ञात कीजिए। तो आपको पता है कि जो प्रमेय होती है, प्रमेय क्या होती है, एच सी एफ गुणे एल सी एम बराबर ए इंटू बी, ठीक है ना। ए इंटू बी मतलब वो नंबर जो आपको दिए गए हैं। तो यहाँ पे एच सी एफ कितना दिया गया, इन दोनों नंबर का नौ दिया गया है। एल सी एम आपको पता नहीं तो आप एक्स मान लीजिए, और जो नंबर है आपके पास वो क्या है, तीन सौ छः गुणे छः सौ सत्तावन, दोनों नंबर हैं। तो x बराबर कितना हो जाएगा, यहाँ पे देखिए x बराबर आपके पास हो जाएगा तीन सौ छः गुणे छः सौ सत्तावन भाग दे दीजिए किसका, नौ का, नौ भाग में आ जाएगा, ठीक है। अब आप नौ से काट दीजिए इसको पूरे को, तीन सौ छः को नौ बार काटिए। तीन सौ छः को यदि आप नौ से काटेंगे तो नौ त्रिक सत्ताईस, नाइन थ्री जा ट्वेंटी सेवन, यहाँ पे आएगा थ्री, ओके, और यहाँ कुछ बचेगा नहीं यहाँ से, और नाइन फोर जा थर्टी सिक्स, तो आपके पास आ गया thirty four multiply by six fifty seven. तो थर्टी फोर का आप मल्टीप्लाई कर दीजिए किससे, सिक्स फिफ्टी सेवन से। तो चलिए देख लेते हैं फाइनली आंसर क्या होगा। Thirty four into six fifty seven, thirty four का गुणा करना हमें सिक्स फिफ्टी सेवन के साथ, तो हमारा आंसर बन रहा है बाईस हज़ार तीन सौ अड़तीस। करेक्ट आंसर हमारे पास क्या है, बाईस हज़ार तीन सौ अड़तीस। जिनका ये आंसर आया है सही है, बाईस हज़ार तीन सौ अड़तीस। इसका क्या निकलेगा, एलसीएम निकलेगा, ठीक है।
चलिए अगले सवाल की ओर चलते हैं। व्या, व्याख्या कीजिए कि ये अभाज्य संख्याएँ हैं क्यों? तो हमें इसकी व्याख्या करनी है। भाज्य संख्याएँ, सॉरी मैंने अभाज्य कह दिया गलती से। तो हमें क्या व्याख्या करना है कि जो दी गई संख्या है वो अभाज्य संख्या है। तो अभाज्य संख्या क्या होती है? अभाज्य संख्या ऐसी कोई भी संख्या x एक अभाज्य संख्या है अगर कम से कम दो संख्याओं के गुणनखंड के रूप में लिखी जा सकती है, ठीक है ना। कम से कम दो संख्याओं के गुणनखंड के रूप में लिखी जा सकती है। और यहाँ पे a और b, a और b जो हैं वन नहीं हो सकते हैं, मतलब और कुछ होंगे तो ठीक है, एक नहीं हो सकते हैं, है ना, एक नहीं लिखना है। तो अगर ये संख्या अभाज्य है, भाज्य है, तो भाज्य संख्या के लिए आप इसको गुणनखंड के रूप में लिख सकते हैं, कम से कम दो संख्याओं के गुणनखंड के रूप में लिख सकते हैं। और दोनों संख्याएँ क्या नहीं होनी चाहिए, एक नहीं होनी चाहिए। ये एक मतलब अकेले एक भी संख्या एक नहीं हो सकती सकती, ठीक है ना। चलिए तो देखते हैं यहाँ पे अपने पास जो नंबर है इसको x मान लीजिए, संख्या को x, सात गुणे छः गुणे पाँच गुणे चार गुणे तीन गुणे दो गुणे एक और धन में पाँच है। तो भाई पाँच आप इसमें से कॉमन ले लीजिए तो क्या बचेगा, सात छः चार तीन दो और प्लस का फिर एक आ जाएगा। तो आप देखिए यहाँ पर एक संख्या तो पाँच आ गई, तो पाँच हो गई इंटू, अब आप इसका गुणा कर दीजिए तो एक संख्या आपकी ये बन जाएगी, है ना। तो पाँच गुणे सात छः चार पाँच तीन, गलत कर दिया मैंने, पाँच गुणे सात छः के बाद पाँच भी था, मैंने यहाँ पाँच, पाँच तो कॉमन ले लिया, ठीक है, चार तीन दो और प्लस का एक। तो यहाँ पर आपको मूलतः कितनी संख्याएँ मिल रही हैं, एक संख्या तो ये है और दूसरी संख्या ये बनेगी, बनेगी कि नहीं बनेगी? तो आप देखिए क्या लिख रहे हैं, आप इसे लिख रहे हैं x इक्वल टू किस रूप का है, a इंटू बी रूप का है, ठीक ना। X किस रूप का है, a इंटू बी रूप का है। अगर a इंटू बी रूप की संख्या होती है इसलिए x कैसी बन जाएगी, भाज्य संख्या, ठीक है भाई, कैसी बन जाएगी, भाज्य संख्या। तो ऐसे संख्या जिनको आप दो संख्याओं के गुणनफल के रूप में लिख पा रहे हैं उन्हें आप भाज्य संख्या कह सकते हैं। अगले सवाल की ओर बढ़ते हैं। निम्नलिखित संख्याओं का अभाज्य गुणनखंड गुणनखंड के रूप में व्यक्त करना है आपको। 5005 ये सारी संख्या दी गई हैं, तो आपको इसको अभाज्य गुणनखंड के रूप में व्यक्त करना है। चलिए करते हैं इनको व्यक्त हम अभाज्य गुणनखंड के रूप में।
चलिए देखते हैं कैसे अभाज्य गुणनखंड के रूप में व्यक्त होंगी। तो पाँच हज़ार पाँच आपको करना है, तो साफ दिख रहा है कि इसमें आप पाँच का भाग दे दीजिए तो एक हज़ार एक आ जाएगा और ये अब किसी से भाग नहीं जाएगा इसका, ओके। तो एक हज़ार एक से ही जाएगा क्योंकि अभाज्य है, तो ये वन बचेगा। तो आप क्या लिख सकते हैं, पाँच हज़ार पाँच बराबर पाँच गुणे एक हज़ार एक। ये हो गया पहला सवाल। दूसरा सवाल जो है, ठीक है, एक मिनट, एक हज़ार एक मुझे लग रहा है ग्यारह से भाग जा सकता है, थोड़ा मुझे दे के देखना चाहिए। एक हज़ार एक में यदि मैं ग्यारह से भाग दे दूं, ग्यारह से, एक हज़ार एक बटे ग्यारह, ग्यारह से भाग दिया तो ग्यारह से नाइन टाइम्स नाइन्टी नाइन आएगा और यहाँ पे वन और यहाँ पे वन, ओके ओके ओके, फिर ठीक है। तो यहाँ पे कितना आ गया, इलेवन, और वन टाइम्स आएगा इलेवन, तो बिल्कुल सही है, नाइन्टी वन बच गया, नाइन्टी वन। अब किससे जाएगा ये, सात से जा सकता है, ठीक है ना, आ, सात से तेरह बार और तेरह से फिर ये एक बार, ठीक है ना। अब अपना अपना तरीका होता है, आप हो सकता है आपने पहले सात से कर दिया हो, ठीक है ना। तो तो पाँच हज़ार पाँच इक्वल टू पाँच गुणे, पहले छोटे नंबर लिख लीजिए सात और फिर ग्यारह गुणे तेरह, ठीक है। तो ये हो गया इसका अभाज्य गुणनखंड, बिल्कुल सही है, पाँच गुणे सात गुणे ग्यारह गुणे तेरह। देन सात चार दो नौ है, तो सात चार दो नौ किससे भाग दिया जा सकता है, पहले तीन का विभाज्यता नियम देखिए, नौ दो ग्यारह, ग्यारह चार पंद्रह और पंद्रह और सात बाईस, ठीक है ना, नौ दो ग्यारह, ग्यारह चार पंद्रह, पंद्रह सात बाईस। तो यहाँ किससे जा रहा है, यहाँ जा तो नहीं रहा है, इससे तीन से नहीं जा रहा है, उनतीस है अंत में। अब सात से दे करके देखिए, अब सात से दे करके देखते हैं और फिर हम किसी अभाज्य संख्या ग्यारह इत्यादि से देखे देखेंगे। हम्म, सात से भी भाग नहीं जा रहा है, अब ग्यारह से दे करके देख लीजिए। चलिए, जब आप काफ़ी ढूंढेंगे तो आप देखेंगे कि सात हज़ार चार सौ उनतीस में सत्रह का भाग जा सकता है, तो सात हज़ार चार सौ उनतीस में हम सत्रह का भाग देंगे, ओके, सात हज़ार चार सौ उनतीस भागे सत्रह, तो ये कितने बार जाएगा, चार सौ सैंतीस बार। चार सौ सैंतीस में उन्नीस से भाग जाएगा, ओके, तो उन्नीस दूनी अड़तीस, उन्नीस से भाग दीजिए चार सौ सैंतीस में, चार सौ सैंतीस भागे उन्नीस, देखिए ये तेईस आ गया और तेईस खुद में अभाज्य संख्या है तो एक बार जाएगा तो आंसर कितना आ जाएगा, सात हज़ार चार सौ उन्नीस का जो गुणनखंड बनेगा वो सत्रह गुणे उन्नीस गुणे तेईस बनेगा। तो बहुत ही ये पेचीदा क्वेश्चन है, दिमाग को थकाने वाला। या जो लोग प्रैक्टिस करके आए होंगे वो तो बन गया होगा, नहीं तो आपका टाइम बहुत ख़राब करेगा ये सवाल। ओके, सात हज़ार चार सौ उन्नीस। चलिए, तो दोनों का आंसर हमारे पास आ चुका है। अगर आपने दोनों करेक्ट किया तो आपको दो अंक मिल जाएंगे, अदरवाइज़ नहीं मिलेंगे। अगले सवाल की ओर चलते हैं। अभाज्य गुणनखंड विधि द्वारा बारह, पंद्रह और इक्कीस का एचसीएफ और एलसीएम ज्ञात करें। किसका करना है? बारह, पंद्रह और इक्कीस, मेन ये नंबर है मुख्यतः। तो अभाज्य गुणनखंड विधि द्वारा बारह, पंद्रह और इक्कीस का एचसीएफ और एलसीएम, तो डंडे बना करके आपको करना है। कई बार ये क्वेश्चन आप कर भी चुके होंगे पहले, तो मैं यहीं पर कर देता हूँ। बारह, पंद्रह, इक्कीस। देखिए तीन मैंने डंडे बना दिए यहाँ पे, यहाँ पे बारह, यहाँ पे पंद्रह, यहाँ पे इक्कीस। एलसीएम एचसीएफ दोनों आ जाएगा। तो बारह को दो से जाएंगे छः बार, दो से तीन बार और तीन से एक बार। पंद्रह तीन से जाएगा पाँच बार और ये पाँच से फिर कितना हो गया एक बार, और ये कितना जाएगा तीन से सात बार और सात से एक बार। चलिए, तो मैं क्या लिख सकता हूँ, बारह को, बारह को लिख सकता हूँ दो गुणे दो गुणे तीन, पंद्रह को लिख सकता हूँ तीन गुणे पाँच, ठीक है ना, तीन गुणे पाँच, और इक्कीस को लिख सकता हूँ तीन गुणे सात, इक्कीस को मैंने दूर दूर लिखा है, आपको दिखाई दे इसलिए। चलिए, तो ये देखिए तीन की टेबल बन चुकी है। तो एच सी एफ जो आएगा वो कितना आएगा, तीन आएगा। ओके, अब एलसीएम निकालना है आपको। तो एलसीएम में जिनके जोड़े बन गए हैं, जिनके नहीं बने वो भी लेना है। तो तीन का एक जोड़ा बन गया तो तीन ले लीजिए, पाँच ले लीजिए, सात ले लीजिए, और दो दो बार हैं तो दो बार दो भी ले लीजिए, ठीक है। तो कितना हो गया ये, ये हो गया चार और ये हो गया कितना पंद्रह। तो तीन गुणे पाँच पंद्रह गुणे सात गुणे चार, तो पंद्रह गुणे चार हो गया साठ, और साठ गुणे सात, सिक्सटी इंटू सेवन, चार सौ बीस। तो इसका आंसर कितना होना चाहिए, इसका आंसर होगा एलसीएम जो आएगा वो आएगा कितना, चार सौ बीस आएगा इसका। जो इसका जो आपका लघुत्तम आएगा एलसीएम कितना आएगा, चार सौ बीस आएगा, ठीक है ना। तो हमारे पहले सवाल के दोनों आ चुके हैं। इसका एचसीएफ कितना आ चुका है, एचसीएफ हमारा आ चुका है तीन, और एलसीएम जो आया है वो कितना आया है, चार सौ बीस आया है। तो सवाल नंबर सात हमारे दोनों पार्ट हो गए हैं। अगला सवाल आ गया हमारे पास, बहुपद x square minus two x minus eight का शून्य ज्ञात करना है। शून्य यानी कि अल्फा और बीटा। तो हमारे पास बहुपद फलन क्या दिया है, x square minus two x minus eight.
तो जो बहुपद फलन है हमारे पास उसको हम लिख सकते हैं पी एक्स, यानी कि x का बहुपद x square minus two x minus eight. P x बराबर x square minus two x minus eight. सवाल क्रमांक आठ चल रहा है। तो पी एक्स बराबर हमारे पास दिया गया है x square minus two x minus का एट। अब कह रहा है शून्य ज्ञात करना, तो शून्य के लिए आपको पता है हम पी एक्स को किससे तुलना करते थे, जीरो से, यानी x square minus two x minus eight बराबर जीरो। अब हम क्या करते थे, ए बी सी का पता लगाते थे। ए वन है, बी यहाँ पे माइनस टू है और सी यहाँ पे कितना है, माइनस एट है। फिर हम क्या करते थे, ए में सी का गुणा करते थे, तो गुणा करने पर कितना आना चाहिए, माइनस एट, और सम करने पर माइनस टू, यानी योग करने पर माइनस टू। तो नंबर क्या बनेंगे देखिए, <coughs> योग में आपको माइनस टू चाहिए और गुणे में आपको कितना चाहिए, माइनस एट चाहिए। तो ऐसी दो संख्याएँ योग करने पर माइनस टू और गुणा करने पर माइनस एट क्या होंगी, माइनस का चार और प्लस का दो। तो एक्स स्क्वायर माइनस का फोर एक्स प्लस का two x minus eight equal to zero. X common ले लीजिए, एक्स माइनस फोर, यहाँ से फिर दो कॉमन लेंगे तो एक्स माइनस फोर बराबर zero, x minus four x plus two equal to zero. So क्या आएंगे शून्यक, एक्स इक्वल टू फोर हो जाएगा। एक, एक लाइन में और लिखूंगा यहाँ पे, एक्स माइनस फोर बराबर जीरो करिए या अथवा कुछ भी लिख सकते हैं, x plus two equal to zero, so x equals four या एक्स इक्वल माइनस टू। तो दो शून्यक आ चुके हैं, एक आएगा चार और एक आएगा माइनस टू। इन्हें आप अल्फा बीटा के नाम से भी बोल सकते हैं, अल्फा बराबर चार और बीटा बराबर माइनस टू। ओके ठीक है, तो आंसर क्या होगा इसका, फोर कॉमा माइनस टू। ठीक है, four comma minus two, done. अगले सवाल की ओर पधारते हैं। देखिए क्या कह रहा है, किसी बहुपद फलन के लिए y बराबर पी एक्स का ग्राफ देख करके शून्यकों की संख्या। तो शून्य कितने होते हैं, जितने x अक्ष को काटें। अगर ग्राफ जितने बार x अक्ष को काटता है तो उतने शून्यक होते हैं। तो यहाँ पर x अक्ष को कितने बार काट रहा है, एक भी बार नहीं काट रहा है। Y अक्ष को काट रहा है, x अक्ष को एक भी नहीं काट रहा है। तो यहाँ पर कितने शून्यक होंगे, यहाँ पर कोई शून्यक नहीं होगा, शून्यक नहीं। मतलब यदि संख्या पूछी जाए शून्यकों की तो कितनी होगी बेटा, जीरो होगी। यहाँ पर कितने शून्यक हैं, एक दो तीन, तो यहाँ पर कितनी होगी शून्यक की संख्या बेटा, यहाँ पे शून्य की संख्या तीन होगी, क्योंकि जो हमारा ग्राफ है वो x अक्ष को तीन बार काट रहा है। देख लो आप लोग, है ना। चलिए अगले सवाल की ओर आइए, प्रश्न क्रमांक नौ। एक द्विघातीय बहुपद ज्ञात कीजिए जिसके शून्यकों का योग और गुणनफल क्रमशः माइनस एक बटे चार और प्लस एक बटे चार है। चलिए हल करते हैं। उत्तर क्रमांक नौ, उत्तर क्रमांक नौ हल करते हैं। तो हमें क्या दिया गया है भाई? हमें ये दिया गया है उत्तर क्रमांक नौ में कि शून्यकों का योग और गुणनफल माइनस एक बटे चार और प्लस एक बटे चार। तो शून्यक माना जो शून्यक हैं, क्या मान लिए? अल्फा और बीटा। तो शून्यकों का योग अल्फा प्लस बीटा कितना दिया गया आपको? माइनस एक बटे चार। और शून्यकों का गुणनफल अल्फा गुणे बीटा कितना दिया गया है? एक बटे चार। अब जो आपका क्या होता है? जो आपका बहुपद होता है, ठीक है ना? बहुपद। बहुपद का समीकरण क्या होता है जिसे हम पी एक्स से लिखते हैं? पी एक्स बराबर के ब्रैकेट में x square minus alpha plus beta into x plus alpha into beta, ये होता है, ठीक है ना? द्विघातीय बहुपद जो होता है उसका ये तरीका होता है। तो के तो के ही रहेगा, एक्स स्क्वायर माइनस मूलों का योग आपको कितना दिया गया है? मूलों का योग अल्फा प्लस बीटा कितना दिया गया? माइनस एक बटे चार, एक्स प्लस मूलों का गुणनफल एक बटे चार। इसको हल कर दो तो के, देखो भी x square minus minus plus एक बटे चार इंटू एक्स और प्लस एक बटे चार, ठीक है? तो कितना हो जाएगा के, यहाँ पे एलसीएम कुछ नहीं है तो वन लिख लो, और पूरे का एलसीएम कितना आएगा चार, तो ये हो जाएगा four x square plus x और प्लस वन, ठीक है? बिल्कुल सही किया हमने, हाँ बिल्कुल सही किया। अब ये आ गया हमारे पास, तो अब k का मान आप अपने मन से क्या पुट कर सकते हैं? चार, क्योंकि ये k कैंसिल कर दे चार को, और यहाँ पे क्या चल रहा है? X का पॉलिनोमियल यानी कि बहुपद x का, तो k बराबर चार पुट करने पर px बराबर क्या हो जाएगा? चार, चार x square plus x plus one, पूरे के डिवाइड में कितना है? चार है अपॉन में, चार से चार कैंसिल, तो जो आपका बहुपद बन के आएगा वो होगा finally four x square plus x plus one, ये आपका बहुपद बनेगा, ठीक है। देखिए बहुत लोगों ने समीकरण बना दिया होगा, ऐसा बना दिया होगा कि इस तरीके समीकरण बना दिया होगा four x square plus x plus one बराबर जीरो, तो ये गलत है। क्यों गलत है? क्योंकि आपसे समीकरण नहीं पूछा गया है, आपसे बहुपद पूछा गया है, ठीक है ना। आपसे समीकरण नहीं पूछा गया है, आपसे क्या पूछा गया है? आपसे बहुपद पूछा गया है, इसलिए ये करना आपका गलत है। X four x square equal to zero नहीं रखना, मतलब आपको पी एक्स की निकालना, बहुपद निकालना है।
चलिए अगला सवाल करते हैं। इसका अगला पार्ट जो इसके अथवा में है, क्या कह रहा है अथवा में? समी बहुपद एक्स स्क्वायर माइनस थ्री बराबर शून्य को का योगफल ज्ञात कीजिए। एक्स स्क्वायर माइनस थ्री बहुपद एक्स स्क्वायर माइनस थ्री के शून्यकों का योगफल ज्ञात करना है, इसका अथवा वाला। तो नौवें क्वेश्चन का अथवा वाला सवाल है, जो हमारा बहुपद दिया गया है वो क्या दिया गया है? एक्स स्क्वायर माइनस थ्री दिया गया है। ओके, शून्यकों का योग ज्ञात करना है। तो हम दो तरीके हैं, पहला तरीका मैं सिंपल है, मैं बता देता हूँ। पहले इसके शून्यक निकाल लो। तो शून्यक के लिए पी एक्स बराबर जीरो कर दो। पी एक्स का मान कितना दिया है? एक्स स्क्वायर माइनस थ्री बराबर जीरो कर दीजिए। तो एक्स स्क्वायर बराबर कितना हो जाएगा? थ्री। तो एक्स बराबर हो जाएगा रूट थ्री। और जब भी आप रूट लाते हैं तो दो चीज़ लाते हैं, प्लस थ्री और माइनस थ्री। तो इस तरीके से आपके दो शून्यक निकल करके आ रहे हैं, एक निकल रहा है प्लस रूट थ्री और एक निकल रहा है माइनस रूट थ्री। आप इसे अल्फा कह सकते हैं, इसे बीटा कह सकते हैं। अब शून्यक का योगफल अल्फा प्लस बीटा बराबर एक है प्लस रूट थ्री और दूसरा है माइनस रूट थ्री, दोनों कैंसिल हो जाएंगे। आंसर कितना आ गया? जीरो। तो इसका आंसर है अपने पास में जीरो। चलिए सवाल नंबर दस की ओर आगे बढ़ते हैं। सवाल नंबर दस, ए वन बटे ए टू, बी वन बटे बी टू, सी वन बटे सी टू ज्ञात कीजिए। तो सबसे पहले इन समीकरणों को मैं इनके सही रूप में लिख लेता हूँ। सही रूप क्या होता है? स्टैंडर्ड फॉर्म कह लो, मानक रूप कह लो। A x plus B y plus C बराबर जीरो, ये इसका स्टैंडर्ड रूप कह लो, मानक रूप होता है। तो इसे मैं सही रूप से लिखूंगा अगर, तो ये क्या बन जाएगा मेरा पहला समीकरण? पहला समीकरण मेरे पास बन जाएगा three x plus two y minus पाँच बराबर जीरो, और दूसरा समीकरण बनेगा two x minus eight y minus seven equal to zero. अब हमें निकालना है ए वन बटे ए टू, बी वन बटे बी टू, सी वन बटे सी टू। तो ए वन बटे ए टू बराबर तीन बटे दो, क्योंकि ये क्या है, तीन है पहला और ये दो है, आप तो जानते ही हैं A one A two. B one बटे बी टू कितना निकलेगा, वो तो वाई का गुणांक पहले समीकरण का कितना है दो, और इधर का कितना है माइनस आठ, दो बटे माइनस आठ, ठीक है। और सी वन बटे सी टू भी निकालने को कहा गया, तो सी वन बटे सी टू कितना है भाई, तो सी वन अपने पास में है माइनस सेवन पहले वाले में, और दूसरे में कितना गया है माइनस फाइव, तो माइनस से माइनस कैंसिल हो जाएगा, आंसर आ गया सेवन बाई फाइव। तो नोट कर लें, बहुत ही सिंपल सवाल है, इसमें कुछ है ही नहीं करने जैसा। तो सात बटे पाँच आ गया सी वन बटे सी टू, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर दस का दूसरा पार्ट, निम्न दी गई समस्या का रैखिक समीकरण युग्म बनाइए। पांच पेंसिल और सात कलम का कुल मूल्य पचास रुपये है, जबकि सात पेंसिल और पांच कलम का कुल मूल्य छियालीस रुपये है। एक पेंसिल और एक कलम का मूल्य ज्ञात कीजिए। अच्छा, ऊपर कहा गया था क्या, निम्न दी गई समस्या का रैखिक समीकरण युग्म बनाइए, और नीचे लियो भाई साहब एक कलम और एक पेंसिल का मूल्य भी ज्ञात करना है। <laughs> मतलब मुझे लग रहा है कि इस क्वेश्चन को कंफ्यूजन हो गया देने वाले को भी। उन्हें पहले तय करना था कि भाई समीकरण ही बनवाना है या मूल्य भी ज्ञात करवाना है। खैर अब दे दिया है मूल्य ज्ञात करने को तो मैं मूल्य भी ज्ञात कर देता हूँ, कोई बड़ा सवाल नहीं है, सिंपल सवाल है। आइए देखते हैं क्या कह रहा है। सबसे पहले हम क्या करेंगे ऐसे सवाल को करने के लिए, हम मान लेंगे माना एक पेंसिल का मूल्य एक्स रुपये है, एक कलम का मूल्य वाई रुपये है, और ये लाइन आपको लिखनी पड़ेगी, माना एक पेंसिल का मूल्य एक्स रुपये है और एक कलम का मूल्य कितने रुपए है, वाई रुपए है। अब प्रश्नानुसार पहली कंडीशन क्या कह रही है, देखिए प्रश्न के अनुसार पहली कंडीशन कह रही है पाँच पेंसिल, तो एक पेंसिल अगर एक्स की है तो पाँच पेंसिल हो गई फाइव एक्स की, और सात कलम अगर एक कलम वाई का है तो सात कलम सात वाई का कुल मूल्य कितने हैं, पचास रुपये। समीकरण नंबर एक दे दीजिए। जबकि सात पेंसिल और पाँच कलम, तो सात पेंसिल एक कलम एक्स की है तो सात पेंसिल सेवन एक्स, और एक कलम वाई की है तो पाँच पेंसिल पाँच वाई का मूल्य कितने रुपए है, छियालीस रुपये है। ये दो समीकरण आ गए हैं। अब आपको एक पेंसिल और एक कलम यानी कि एक्स रुपीज़ और वाई रुपीज़ आपको निकालने हैं। तो कैसे हल करेंगे इसको, देखिए इसको हल करने के लिए विलोपन विधि का उपयोग करेंगे हम लोग, है ना। चलिए तो क्या करेंगे, पाँच एक्स प्लस सात वाई बराबर पचास, पहला समीकरण, और दूसरा सात एक्स प्लस पाँच वाई बराबर छियालीस। हम x को यहाँ पे गायब करना चाहते हैं, विलोपित करना चाहते हैं, तो x का नीचे का गुणांक सात है, और एक तरीका और भी है इसको करने का जिससे ये काफ़ी सरल तरीके से हो जाएगा। चलिए मैं सरल तरीके से करा देता हूँ इस क्वेश्चन को, है ना। <clears throat> उस सरल तरीके से आंसर सेम आएगा, अगर आपका आंसर गलत आया है तो फिर बात अलग है। चलिए देखिए क्या है, एक और दो को जोड़ दो आप, है ना, फर्स्ट और सेकंड को क्या कर दो, जोड़ दो। तो यहाँ लिख दो जोड़ने पर, जोड़ने पर, तो पाँच और सात एक्स कितना हो गया, बारह एक्स, और सात और पाँच वाई कितना हो गया, बारह वाई इक्वल टू ये हो गया नाइन्टी सिक्स। ये मेरी नज़र अभी पड़ी दोनों में, तो मेरे को लिखा ये तो जुड़ रहा है तो सरल इक्वेशन बना देगा। तो बारह एक्स प्लस वाई बराबर नाइन्टी सिक्स, तो x plus y equal to ninety six बटे बारह, छियानवे बटे बारह, बारह अठे छियानवे, ट्वेल्व एट जा नाइन्टी सिक्स, तो एक्स प्लस वाई की वैल्यू कितनी आ गई, एट आ गई। ये देखिए एक बहुत ही सरल सा समीकरण बन चुका है, एक्स प्लस वाई बराबर एट। इसको समीकरण नंबर तीन ले लीजिए। अब आप चाहें तो यहाँ पे आप विलोपन लगा दो या प्रतिस्थापन लगा दो, आपको मूल्य ज्ञात करना है, जो जो करना हो आपको कर दो। तो मैं एक काम करता हूँ, मैं समीकरण एक और समीकरण तीन को ले लेता हूँ। समीकरण एक व तीन से ठीक है ना? तो समीकरण एक क्या है? पाँच एक्स प्लस सात वाई बराबर पचास। और समीकरण तीन क्या है? एक्स प्लस वाई बराबर आठ। तो मैं क्या करता हूँ? विलोपित कर देता हूँ। ये देखिए। तो नीचे x का गुणांक क्या है? एक एक का गुणा ऊपर। और ऊपर x का गुणांक क्या है? पाँच तो पाँच का गुणा नीचे। क्या बन जाएगा? पाँच एक्स प्लस सात वाई बराबर पचास और पाँच एक्स प्लस पाँच वाई बराबर पाँच गुणे आठ कितना हो गया? चालीस। अब आप माइनस कर दो तो ये माइनस ये माइनस ये माइनस कैंसिल हो गया। फाइव एक्स है, five x cancel. Seven y इसमें से फाइव वाई गए। Two y equal to ten तो आंसर वाई इक्वल टू कितना? पाँच रुपये टेन बाई टू, टेन में पाँच का टू का डिवाइड हो जाएगा तो आंसर कितना आएगा? पाँच रुपये तो y का मान कितना आ गया? पाँच रुपये ठीक है ना? मतलब क्या था y? पेन था ना। पेन का दाम आ गया पाँच रुपये हाँ कलम का दाम पाँच रुपये आ गया। अब आपको पेंसिल का दाम निकालना है तो हमारे पास समीकरण तीन क्या है? समीकरण तीन हमारे पास प्यारा सा समीकरण आया था, x प्लस वाई बराबर एट। तो x प्लस पाँच बराबर आठ तो x इक्वल टू आठ माइनस पाँच तो x बराबर कितना आ गया? तीन रुपये ये पहला समीकरण आपके पास उत्तर आ चुका है, x बराबर तीन रुपये ठीक है ना? नहीं तो कुल मिला के आपके पास दोनों आ चुके हैं। तो x क्या था? पेंसिल का दाम। तो बस हम लोग लास्ट में लिखेंगे पेंसिल का दाम, एक पेंसिल का दाम, कितने पेंसिल का? एक पेंसिल का। तो एक पेंसिल का दाम x आया है कितना? तीन रुपये तीन रुपये और एक पेन का दाम, एक पेन का दाम बराबर कितना है? पाँच रुपये चलिए तो फिनिश होगी ये बात, पेन और पेंसिल की समस्या यहाँ पे हल हो जाती है, ठीक है? चलिए अगले सवाल की ओर चलते हैं। चलिए सवाल नंबर 11 की ओर चलते हैं। देखिए सवाल नंबर 11 क्या कह रहा है कि जांच कीजिए कि क्या ये एक द्विघात समीकरण है और किसके बारे में बात की गई है। X प्लस एक का स्क्वायर बराबर two times x minus three, x plus एक का स्क्वायर बराबर वर्ग बराबर दो ब्रैकेट में x माइनस थ्री। तो मैं सवाल नंबर ग्यारह आपके लिए हल करता हूं। किसको जांच करना हमें इस समीकरण को कि क्या ये द्विघात समीकरण है कि नहीं है। X प्लस एक का वर्ग बराबर टू और ब्रैकेट में है x माइनस थ्री। चलिए तो इसको मैं देखता हूं कि ये है द्विघात समीकरण की नहीं है। तो यदि मैं इसको खोल दूं तो कैसे खुलेगा ये? A प्लस बी के वर्ग के सूत्र से खुलेगा। A प्लस बी का वर्ग बराबर a का वर्ग प्लस बी का वर्ग plus two A B, okay. तो x का वर्ग और प्लस वन का वर्ग वन हो जाएगा और plus two into x into one बराबर टू इंटू एक्स हो जाएगा टू एक्स और माइनस का सिक्स। तो x का वर्ग plus two x plus one बराबर टू एक्स माइनस सिक्स। अब टू एक्स से टू एक्स क्या हो जाएगा? कैंसिल।
तो x का वर्ग प्लस वन प्लस सिक्स बराबर ज़ीरो, तो x का स्क्वायर x का वर्ग प्लस सेवन बराबर ज़ीरो। देखिए यहाँ पे x का वर्ग है और यहाँ पे एक्स स्क्वायर का गुणांक कितना है, एक है। कितना है गुणांक, एक है। तो लिखेंगे यहाँ पर चूंकि एक्स स्क्वायर का गुणांक क्या है, एक है, गुणांक क्या है, एक है, ठीक है ना। अतः यह अतः यह समीकरण किस रूप में है, A x square plus B x plus C बराबर जीरो के रूप का है, रूप का है, जहां a का मान जीरो के बराबर नहीं है। a मतलब एक्स स्क्वायर का गुणांक, ये जो एक्स स्क्वायर का गुणांक है यहाँ पे एक है, मतलब जीरो नहीं है, इसका मतलब एक्स स्क्वायर यहाँ पे जीवित है एक तरीके से, इसलिए अतः यह वर्ग समीकरण है, वर्ग समीकरण है। तो ये वर्ग समीकरण यहाँ पे है, ठीक है ना, क्योंकि एक्स स्क्वायर यहाँ पे बैठा हुआ है। चलिए अगला सवाल करते हैं, क्वेश्चन नंबर ग्यारहवें का पार्ट बी। ये देखिए कह रहा निम्न समी स्थिति को द्विघात समीकरण के रूप से बताइए, और फिर से यहाँ पे एक समस्या उत्पन्न कर दी है। सवाल दो नंबर का है, मगर हमको ज्ञात करना है रोहन की वर्तमान आयु। चलिए करते हैं मेहनत। क्या कह रहा है क्वेश्चन, निम्न स्थिति को द्विघात समीकरण के रूप में निरूपित करिए। चलिए वो तो हम करेंगे ही, द्विघात समीकरण के रूप में निरूपित। ओके, रोहन की माँ की आयु उससे 26 साल बड़ी है, तो हमें क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले हम रोहन की आयु मान लेते हैं, तत्काल की आयु माना रोहन की आयु x है, ठीक है, माना रोहन की आयु x है और रोहन की माँ उससे 26 साल बड़ी है, तो जो रोहन की माँ की आयु बनेगी, रोहन की माँ की आयु क्या हो जाएगी भाई साहब, तो रोहन की माँ की आयु जो हो जाएगी वो x प्लस छब्बीस हो जाएगी, ठीक है, x प्लस छब्बीस वर्ष। उनकी आयु वर्षों में गुणनफल अब से तीन वर्ष पश्चात 360 हो जाएगा। कह रहा है कि उनकी आयु का गुणनफल तीन वर्ष पश्चात 360 हो जाएगा। तो आयु का गुणनफल, आयु का गुणनफल रोहन और उसकी माँ की आयु का गुणनफल कितने साल के पश्चात, तीन वर्षों पश्चात। ओके, तो पहले हमें इनकी तीन वर्षों पश्चात की आयु निकाल लेनी चाहिए, तीन वर्ष के बाद। तो तीन वर्ष पश्चात, तो तीन वर्ष पश्चात जो रोहन है वो खुद तीन साल के बड़े हो जाएँगे। तो पहले x के थे, अब कितने हो जाएँगे? X प्लस थ्री के। और माँ भी है वो भी तीन साल ज़्यादा हो जाएँगी। तो x प्लस छब्बीस की थी और तीन जुड़ जाएगा तो कितनी हो जाएँगी? X प्लस उनतीस की माँ हो जाएँगी। अब तीनों का गुणनफल कितना है? तीन सौ साठ। तीन वर्ष पश्चात जो गुणनफल है वो कितना है? तीन सौ साठ, यानी कि x प्लस तीन और x प्लस उनतीस, ये इनका गुणनफल, तीनों का नहीं कहना चाहिए, दोनों का गुणनफल, उम्र का गुणनफल जो है वो किसके इक्वल है? तीन सौ साठ के इक्वल हो गया है ना। तीन वर्ष पश्चात जो है इनकी दोनों की उम्र का गुणनफल तीन सौ साठ हो गया है। अब हमको इसको हल करना है और हमको निकालना है कि क्या होगा। तो x का गुणनफल सबसे पहले x के साथ तो x स्क्वायर हो जाएगा, फिर x का गुणनफल उनतीस तो उनतीस एक्स, फिर ये हो जाएगा तीन एक्स और प्लस तीन का उनतीस से गुणनफल करिए, तीन नाम सत्ताईस, थ्री नाइन जा ट्वेंटी सेवन, ट्वेंटी सेवन का टू, थ्री टू जा सिक्स, सिक्स प्लस टू एट, एटी सेवन, हम्म थ्री टू जा six plus two eighty seven, yes equal to three sixty, तीन सौ साठ। ऐसा करने पर क्या आएगा? एक्स स्क्वायर प्लस उनतीस एक्स प्लस तीन एक्स, नौ तीन बारह, बत्तीस एक्स और प्लस सत्तासी माइनस तीन सौ साठ बराबर जीरो। तो तीन सौ साठ में सतासी माइनस कर दीजिए तो दस में से सात गए तीन, ओके, और ये कितना बन जाएगा? पंद्रह में से आठ गए सात और दो, तो दो सौ तिहत्तर। एक्स स्क्वायर प्लस बत्तीस एक्स माइनस दो सौ तिहत्तर इक्वल टू जीरो, ठीक है। चलिए देखिए यहाँ तक आने के बाद अब हमें अब इसको हमको क्या करना है, इसको हमको मिडिल टर्म स्प्लिटिंग यानी कि मध्य पद वितरण विधि से इसको तोड़ना है। तो क्या अब 32 के हमको क्या टुकड़े करने हैं, ऐसे टुकड़े करने हैं कि सबसे पहले मैं आपको याद दिला दूं कि हम क्या करते हैं, इसकी तुलना करते हैं A X square plus B X plus C बराबर जीरो से। तो ए का मान कितना है एक, बी का मान है बत्तीस और सी का मान है माइनस टू सेवेंटी थ्री। तो हमें ऐसे नंबर चाहिए हैं दो जिसका गुणा कितना आ जाए, माइनस दो सौ तिहत्तर आ जाए। गुणा करने पर कितना आना चाहिए, माइनस दो सौ तिहत्तर।
और जोड़ करने पर बत्तीस आना चाहिए, ऐसे दो नंबर। तो अब ऐसे तो हमको ध्यान नहीं आ रहा कौन से नंबर है तो क्या करिए यहाँ पे? दो सौ तिहत्तर का आप गुणनखंड कर दीजिए तो तीन से भाग जाएगा, थ्री नाइन जा ट्वेंटी सेवन, थ्री वन जा थ्री, फिर किससे जाएगा? सात से, तो तेरह बार, और यहाँ पे तेरह इक्यानवे। अब इनको लेकर के जोड़े बनाइए थोड़ा सा तो पता चल जाएगा। तो एक जोड़ा बनेगा इक्कीस का, क्योंकि तीन गुणे सात गुणे तेरह आया है कंप्लीट गुणनखंड, तो एक जोड़ा बनेगा इक्कीस का और एक जोड़ा बनेगा तेईस, तेरह का। तो यदि मैं माइनस इक्कीस और माइनस तेरह लेता हूँ तो दोनों का जोड़ कितना आ रहा है? माइनस सॉरी, माइनस इक्कीस और माइनस तेरह यदि मैं लेता हूँ तो जो दोनों का जोड़ कितना आ रहा है? माइनस चौंतीस आ रहा है, है ना। तो ये पॉसिबल नहीं है। तो फिर क्या ले लीजिए आप, फिर आप ले लीजिए तेरह गुणे तीन उनतालीस और सात, हाँ। तो फिर आप जोड़ा क्या बना लीजिए, तेरह और तीन का, ठीक है। और तेरह गुणे तीन उनतालीस, और उनतालीस में ऐसे अगर सात माइनस कर देंगे आप तो अब कितना आ जाएगा, बत्तीस आ जाएगा। तो मिल गया हमको। हमको क्या चाहिए, प्लस बत्तीस चाहिए। तो एक्स स्क्वायर, ठीक है ना, एक्स स्क्वायर में हम क्या लिख सकते हैं, प्लस थर्टी नाइन एक्स और माइनस का सेवन एक्स। मतलब मैंने अपने नंबर को इन दोनों को साथ में लेकर के, तीन और तेरह को साथ में लेकर के और सात को अकेला कर दिया, तो तीन गुणे तेरह उनतालीस हो गया और एक सात। तो आप देख लीजिए उनतालीस में से सात जाएंगे तो कितना आएगा, बत्तीस आएगा, वो भी प्लस का। और उनतालीस और माइनस सात का जो गुणनखंड आएगा वो कितना आएगा, माइनस दो सौ तिहत्तर आएगा। मतलब ये अभी तक मैंने क्या किया, अभी तक मैंने गुणनखंड प्राप्त करने की विधि बताई। ऐसे गुणनखंड करके टुकड़े बना सकते हैं हम, है ना, मध्य पद वितरण कर सकते हैं। अब यहाँ से x कॉमन ले लीजिए तो x प्लस थर्टी नाइन और माइनस सेवन कॉमन ले लेंगे तो again x plus thirty nine equal to zero, minus seven common ले लिया। तो यहाँ पे फिर क्या आ जाएगा, x प्लस थर्टी नाइन फिर से कॉमन है तो x minus seven equal to zero, so x plus thirty nine equal to zero, so x equal to कितना हो गया, minus thirty nine, and x minus seven equal to zero, तो x इक्वल टू हो गया सेवन। तो हमारे पास यहाँ पे कुल मिला के दो वैल्यू तैयार हो गई हैं, एक एज आई है x की minus negative minus thirty nine, तो x ऋणात्मक नहीं हो सकता है तो इसको हम उपयुक्त नहीं है तो इसको हम नहीं ले सकते, है ना, क्योंकि उम्र कभी ऋणात्मक नहीं होती, तो x का ये मान असंभव है। तो x का जो सही मान हो गया वो कितना हो गया, सात। मतलब जो बेटा है, बेटे की उम्र कितनी है, बेटे की उम्र है सात वर्ष। कितनी उम्र हो गई? सात वर्ष। और माँ की आयु कितनी है? छब्बीस साल ज़्यादा। तो बेटा जो है वो एक्स वर्ष का है, रोहन था बेटे का नाम ना शायद, रोहन, हाँ, तो रोहन की उम्र कितनी हो गई? सात वर्ष। बेटे का नाम रोहन था, रोहन बेटा। और माँ की उम्र कितनी है? एक्स प्लस छब्बीस। तो सात प्लस छब्बीस कितनी आ गई? तैंतीस वर्ष। तो इसके दो उत्तर बनेंगे, एक आएगा सात वर्ष बेटे की उम्र, और माँ की जो उम्र आई है वो कितनी बनी है? तैंतीस वर्ष, ठीक है ना। तो इस तरीके से हमारा ये वाला भी सवाल संपन्न हो चुका है। अगले सवाल की ओर चलते हैं। निम्न गुणनखंड विधि से निम्न द्विघात समीकरण के मूल ज्ञात करना है, और समीकरण क्या है? X square minus three x minus ten बराबर zero. X square minus three x minus ten बराबर जीरो, ये हमारा द्विघात समीकरण दिया गया है। चलिए प्रश्न को वहीं ले चलते हैं। दो प्रश्न हैं यहाँ पे, एक में हमको ऊपर वाले में द्विघात समीकरण के मूल ज्ञात करना है, किस विधि से? गुणनखंड विधि से, और दूसरे में हमें क्या ज्ञात करना है? विवित्त कर ज्ञात करना है, यानी कि डी का मान ज्ञात करना है। दोनों प्रश्न बहुत ही सरल हैं, आइए इनको हल करते हैं। चलिए, तो पहले मैं आपको गुणनखंड विधि से लेफ्ट साइड में हल करके दिखाऊंगा। तो समीकरण हमारे पास दिया गया है x square minus three x minus ten बराबर जीरो। तो मैंने बोला था कि दिए गए समीकरण को सबसे पहले a x square plus b x plus c बराबर जीरो से तुलना कर लीजिए। ए का मान है एक, बी का मान है माइनस तीन और सी का मान कितना है माइनस दस। अब क्या करते हैं, इसका और इसका गुणा कर दीजिए, ए और सी का, शुरू वाले और लास्ट वाले का। तो गुणा करने पर कितना आना चाहिए, दस गुणे माइनस एक कितना आ रहा है माइनस दस, और जोड़ने पर आना चाहिए या घटाने पर आना चाहिए कितना, जोड़ने पर आना चाहिए माइनस तीन। तो ऐसी दो संख्याएं बताइए कि गुणा करने पर माइनस तीन और जोड़ने पर माइनस दस, तो माइनस का पाँच और प्लस का दो, तो x square minus five x plus का टू एक्स, देख लीजिए आप, माइनस टेन बराबर जीरो, गुणा करने पर माइनस दस आएगा, जोड़ने पर माइनस तीन आएगा, बिल्कुल सही। एक्स कॉमन ले लिया, एक्स माइनस फाइव, यहाँ से माइनस टू कॉमन लेंगे, प्लस टू कॉमन लेंगे तो बचेगा एक्स माइनस फाइव। तो यहाँ से प्लस टू कॉमन लेने पर देखिए x minus five equal to zero. तो अब यहाँ से एक्स माइनस फाइव कॉमन ले लीजिए, x minus five x plus two equal to zero. तो एक बार x minus five equal to zero कर देंगे X minus five equal to zero और या बीच में अथवा लगता है या या लगा लीजिए, या x plus two equal to zero. तो उत्तर आपका कितना आ जाएगा? एक उत्तर आएगा आपके x इक्वल टू फाइव या x equal to minus two. तो अल्फ़ा बराबर पाँच आ गया और बीटा बराबर कितना आ गया? माइनस टू। दो मूल आपके ही हो चुके हैं, जो आपने कहा था पहले सवाल में कि आपको मूल ज्ञात करना है, तो पहला सवाल हो चुका है। अब दूसरे सवाल को आइए। दूसरा सवाल आपका है विवित्तकर ज्ञात करना है, किस समीकरण का? ये अथवा वाला प्रश्न है। तो दूसरा जो आपको समीकरण दिया गया है वो दिया गया है two x square minus three x plus five बराबर जीरो। तो सबसे पहले विविधकर ज्ञात करने के लिए इसकी तुलना कर दीजिए A x plus square plus B x plus C बराबर जीरो से। ए का मान आपको दिख जाएगा टू, बी का मान आपका माइनस थ्री और सी का मान आपका कितना है प्लस फाइव। ये ए बी सी का आपने मान देख लिया है। तो डी कितना होता है? डी होता है B square minus four A C. तो डी बराबर बी का स्क्वायर अर्थात माइनस थ्री का square minus four into two into five, minus three का स्क्वायर नाइन आ जाएगा। और ठीक है ना, सब कुछ सही लिखा हमने। हाँ, ए का मान टू है, बी का मान माइनस थ्री है, सी का मान फाइव है। माइनस थ्री का square nine minus four into two into five, तो फोर टू जा एट, चार गुणे दो आठ, आठ पंचे चालीस, यानी कि माइनस का चालीस, तो कितना आ गया माइनस थर्टी वन। तो डी का मान केवल निकालने को बोला गया है, तो डी का मान कितना होगा, निगेटिव आएगा। पूछा नहीं गया मगर मैं अपनी तरफ से बता देता हूँ, डी का मान ऋणात्मक आ रहा है। यदि यदि मूल पूछ लिया होता तो यहाँ पे मूल कैसे होंगे, काल्पनिक होंगे, ओके, वास्तविक नहीं होंगे। यहाँ पे मूल काल्पनिक होंगे, जिसको अधिकल्पित भी बोला जाता है। क्या बोला जाता है? अधिकल्पित, ठीक है। तो इनको अधिकल्पित मूल भी बोला जा सकता है, ठीक है ना, अधिकल्पित होंगे। चलिए, तो ये सवाल भी हमारा क्लियर हो गया। अगले सवाल की ओर बढ़ेंगे। चलिए, प्रश्न क्रमांक बारह के हमारे दोनों सवाल हो चुके हैं, पहला भी दूसरा भी। अगला सवाल क्या कह रहा है भाई? कह रहा है अगला सवाल कि यदि दी हुई एपी के प्रथम चार पद लिखे, यदि ए बराबर दस है और सर्वांतर डी है। दोनों सवाल यहाँ पे जो हैं वो समांतर श्रेणी के हैं, तो आइए हम दोनों सवालों को ही हल कर देते हैं आपके लिए। देखिए, ये हमारे पास सवाल है, क्या कह रहा, दी हुई एपी के प्रथम चार पद ज्ञात कीजिए, जबकि प्रथम पद ए है और सर्वांतर जो है डी है, ठीक है। चलिए, ए जो आपको दिया गया है प्रथम पद में ए बराबर कितना दिया गया है, अभी मैं पहला सवाल कर रहा हूं अथवा का। ए आपको दिया गया है दस, और सर्वांतर डी भी कितना दिया गया है? दस ज्ञात करने को। कह रहा है श्रेणी के प्रथम पद ज्ञात कीजिए। तो आपको पता है कि प्रथम पद ए वन बराबर होता है ए, दूसरा पद ए टू बराबर होता है ए प्लस डी, तीसरा पद ए थ्री बराबर मैंने आपको बताया है ए प्लस टू डी, और चौथा पद जो होता है वो होता है ए प्लस थ्री डी। तो बस पुट करते जाइए। ए प्रथम पद है दस, अब दस में सर्वांतर जोड़ देंगे दस प्लस दस तो बीस आ जाएगा, और यहाँ पे बीस में फिर से दस जोड़ देंगे, मतलब जो पिछला था उसमें सर्वांतर जोड़ दीजिए, तो चाहे सूत्र से कर लें या डायरेक्ट कर दें, आंसर तीस आ जाएगा। सूत्र से देखिए दस था और दस में दो गुणे दस यानी दो गुणे डी, डी दस है ना, तो कितना हो गया तीस हो गया, और तीस में आप फिर से दस जोड़ देंगे तो कितना आ जाएगा चालीस। सूत्र से देखें तो कैसे लिखेंगे इसको, इसको लिखेंगे ए का मान दस धन तीन गुणे दस बराबर कितना हो गया चालीस। तो जो इसके पद होंगे लगातार चार पद क्या होंगे, दस होगा, बीस होगा, तीस होगा, चालीस होगा। चलिए ये हो गया पहला आपका फर्स्ट सवाल, ठीक है। दूसरे सवाल की ओर आगे बढ़ते हैं। देखिए क्या कह रहा, निम्न एपी के लिए प्रथम पद तथा सर्वांतर। ओहो हो हो, कितना सरल सवाल। ए का मान डायरेक्टली माइनस पाँच है, पहला पद ए बराबर माइनस पाँच। अगला डी पूछ रहा है तो डी आपको पता है A two minus A one, A two minus A one. प्रथम पद को ए वन को ए ही बोलते हैं, है ना। तो ए टू अगला कितना है, माइनस वन है, और माइनस प्रथम पद कितना है, माइनस फाइव है, तो माइनस वन और माइनस माइनस प्लस फाइव, तो माइनस वन प्लस फाइव कितना हो जाएगा, फोर हो जाएगा। तो इसका अपना कितना आ जाएगा भाई, सर्वांतर इसका आ जाएगा फोर, है ना, प्लस फोर। तो सर्वांतर को डी से निरूपित करते हैं तो डी बराबर फोर। तो दोनों आंसर हमारे आ चुके हैं, ए का मान आ चुका है और डी का मान आ चुका है। क्लियर? तो ये ए का मान हो गया और डी का मान हो गया। चलिए अब हम आ चुके हैं दोस्तों सवाल नंबर चौदह पे। चौदह सवाल सवाल क्रमांक चौदह पे भी यहाँ पे दो क्वेश्चन है हमारे पास। पहला सवाल हमारे पास दिया गया है कि A P minus three minus one by two, two का ग्यारहवां पद ज्ञात कीजिए। तो चलिए सवाल पहला पार्ट करते हैं, इसका फर्स्ट पार्ट। तो हमारे पास जो श्रेणी दी गई है, ए पी मतलब समांतर श्रेणी, तो जो हमारे पास ए पी दी गई है वो है माइनस तीन, माइनस एक बटे दो और दो, ठीक है। इसका कौन सा पद आपको ज्ञात करना है, ग्यारहवां पद ज्ञात करना है। तो देखिए सबसे पहले इसमें प्रथम पद कितना है, माइनस तीन है, ओके। अब सर्वांतर निकाल लीजिए, तो सर्वांतर डी <coughs> कैसे निकालते हैं, A two minus A one. तो अगला यहाँ पे कितना है, minus one by two A two, और पिछला कितना है, माइनस करके माइनस थ्री। आराम से निकालेंगे देखिए, तो minus one by two minus minus plus three हो जाएगा, नीचे कुछ नहीं तो वन आ जाएगा, एलसीएम आएगा टू, यहाँ पे माइनस वन ही हो जाएगा, और दो में एक का भाग दे के दो और दो तीन छः, यानी कि कितना आ गया, छः में से एक, पाँच बटे दो इसका आ गया डी, यानी कि जैसे हम क्या कहते हैं, सर्वांतर डी आ चुका है ना, सर्वांतर डी आ गया है, तो डी निकल गया हमारा डिफरेंस, सर्वांतर प्रथम पद माइनस तीन है। ग्यारहवां पद हमें ज्ञात करना है, तो ग्यारहवां पद कैसे ज्ञात करेंगे, ए एलेवन का फॉर्मूला, पहले ए एन का फॉर्मूला लिख लो, आपको याद दिला दूं मैं जिनको ना बनता हो। ए एन बराबर होता है A plus N minus one into D, तो ए एलेवन बराबर A plus eleven minus one D अर्थात ए प्लस टेन डी। तो ए का मान अपने पास में कितना दे रखा है सवाल में, माइनस थ्री प्लस टेन, और डी का मान कितना निकाला हमने, फाइव बाई टू, तो दो से कैंसिल हो गया पाँच बार, तो माइनस थ्री प्लस पचम पच्चीस, पच्चीस में से तीन गए, आंसर कितना आ गया बाईस। तो ग्यारहवां पद यहाँ पे कितना होगा जी, बाईस होगा, पच्चीस में से तीन गए बाईस, तो करेक्ट आंसर यहाँ पे होगा ग्यारहवां पद आपका आंसर ए इलेवन बराबर बाईस। पहला सवाल हो गया। अगला सवाल दूसरा इसका जो हिस्सा है उसमें क्या कहा जा रहा है कि एपी दो सात बारह के दस पदों तक का योग ज्ञात कीजिए, ठीक है ना। तो जो हमको एपी दी गई है यहाँ पे क्या दी गई है, पहली दी गई है एपी दो, फिर सात, फिर बारह, ऐसे दस पदों का योग ज्ञात करना है। तो सबसे पहले ए बराबर कितना है, दो है, डी बराबर कितना है, अगला माइनस पिछला, A two minus A one, सात माइनस दो, तो डी का मान हमारे पास पाँच आ गया है। और हमको एन बराबर कितने पदों का योग निकालना है, दस पदों का योग, एन बराबर दस। तो हम जानते हैं एस एन का सूत्र होता है एन बाई टू ब्रैकेट में two A plus N minus one into D. तो यहाँ पे एस टेन चाहिए हमको, तो कितना हो जाएगा ten by two, two into A, तो ए कितना यहाँ पे दो है हमारा ना, ना ना ना, हाँ दो ही है, टू इंटू टू, तो कितना हो जाएगा दो ए, तो two into A, two two जा फोर हो जाएगा, क्योंकि ए का मान दो है, तो दो में दो का गुणा करो कितना आएगा चार, plus N minus one, N है दस माइनस वन, और डी का मान कितना है पाँच आ गया हमारा डी का मान। तो चलिए सॉल्व करते हैं, तो दो से कितने बार कट गया पाँच बार, तो यहाँ पाँच आ जाएगा, ब्रैकेट में चार प्लस दस में से एक गए नौ और गुणे पाँच। अब यहाँ पर कुछ बच्चे गलती कर सकते हैं कि वो चार में पहले नौ को जोड़ दें, बट याद रखिए पहले नौ गुणे में है तो आपको गुणा करना पड़ेगा, चार में नौ नहीं जुड़ेगा, चार प्लस नौ गुणे पाँच पैंतालीस, तो पाँच गुणे पैंतालीस और चार उनचास, आंसर पाँच नौ पैंतालीस की पाँच आ गई, कैरी कैरी फोर कितनी आ जाएगी, फोर आ जाएगी, फाइव फोर जा twenty plus four twenty four, five nine जा फोर्टी फाइव, फाइव आएगा और फोर कैरी बनेगी, हासिल बोलते हैं उसको आप लोग, फाइव फोर जा twenty plus four, two forty five is the answer. तो एस टेन दस पदों का योग कितना होगा, दो सौ पैंतालीस। तो शुरुआती दस पदों का योग एस टेन बराबर दो सौ पैंतालीस, ठीक है, इस तरीके से आप इसको कर सकते हैं।
चलिए ये हो गया आपका सवाल क्रमांक चौदह। ओके बच्चों, तो पहले पार्ट में यहाँ पर क्लास हम क्वेश्चन नंबर फोर्टीन तक करते हैं। अब इसके बाद हम इसका सेकेंड पार्ट आपको बना के देंगे, तो बाकी के बचे हुए क्वेश्चन मैं आपको क्वेश्चन पार्ट नंबर सेकेंड में कराऊंगा। हमसे जुड़े रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद आपका, और इन प्रश्नों को बड़े अच्छे से करेंगे और अपने आंसर्स का मिलान भी करेंगे कि आपके कितने सही हैं कितने गलत हैं। थैंक यू सो मच हमसे जुड़ने के लिए, धन्यवाद।